सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोस के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे। दोस्तों, कुछ ही दिनों में साल 2020 दस्तक देने वाला है। आज हम जानेंगे कि परिवार, शिक्षा, वैवाहिक जीवन, स्वास्थ्य, आर्थिक जीवन और कार्यक्षेत्र के अनुरूप कैसा रहेगा मेष राशि वालों के लिए 2020 का साल। सेहत, इस साल मेष राशि के लोगों को अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा। जनवरी से मार्च तक का समय आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दौरान आपको स्वास्थ्य संबंधित कष्टों का सामना करना पड़ सकता है। पेट संबंधित समस्या हो सकती है। संतान प्राप्ति के योग है। व्यवसाय, अगर आप व्यावसायिक क्षेत्र से हैं तो इस साल आप नए काम शुरू करेंगे, नए काम या उद्योग में निवेश करेंगे, लेकिन इसका लाभ आपको 2020 के अंत में मिलेगा। इस समय निवेश करना आपके लिए शुभ रहेगा। 2020 में मेष राशि के लोग बहुत यात्राएं करेंगे। अगर आप विदेश जाने की इच्छा रखते हैं तो इस साल विदेश जाने के भी योग बन रहे हैं। करियर, जॉब करने वाले लोगों के लिए 2020 उत्तम रहेगा। पद और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। क्रोध पर नियंत्रण रखें, नहीं तो किसी सहकर्मी से कुछ वाद विवाद हो सकता है। छात्रों के लिए 2020 कर्म की दृष्टि से बेहतर साल रहेगा। बस मेहनत करते रहे। 2020 में मेष राशि वाले जिस भी काम में मेहनत करेंगे उन्हें उसका सकारात्मक परिणाम जरूर मिलेगा। पारिवारिक जीवन, राशिफल के अनुसार इस साल आपका पारिवारिक जीवन उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। विशेष रूप से आपके पिताजी को स्वास्थ्य समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए उनका ध्यान जरूर रखें। अप्रैल से अगस्त के बीच में परिवार में कोई शुभ कार्य संपन्न हो सकता है। वैवाहिक जीवन, अगर आप विवाह के लिए प्रयासरत है या आपकी शादी में रुकावटें आ रही है तो इस साल आपके विवाह के योग बन रहे हैं। थोड़ी बहुत बाधा जरूर आ सकती है, इसके लिए मंगलवार के दिन भगवान शंकर को शहद चढ़ा दे। मेष राशि वाले को अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। आपके घर में अक्सर लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, जो 2020 में कम होते दिख रहे हैं।
आर्थिक जीवन। इस साल आर्थिक रूप से उन्नति के अनेक अवसर आपके सामने आएंगे और उसके फलस्वरूप आप अच्छा धन लाभ प्राप्त करने में सफल होंगे। जनवरी, फरवरी, मई और अगस्त से नवंबर के समय आपको अच्छा धन लाभ होगा। धार्मिक क्रियाकलापों में आप कुछ धन खर्च करेंगे। इस साल आपकी आर्थिक स्थिति काफी बेहतर रहने वाली है। उपाय, घर के आगे स्वस्तिक बनाए और हर दिन इस स्वस्तिक पर सिंदूर और घी लगाए और अक्षत अर्पित करें। अपने दरवाजे पर जल अर्पित करें। इससे आपके घर में शांति और समृद्धि आएगी। दोस्तों, अगर आपकी भी मेष राशि है तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम जरूर लिखें।